Welcome to my video. आज की वीडियो में मैं बताऊंगा कि आप किस तरह Cisco के राउटर की किसी भी पोर्ट का MAC Address चेंज कर सकते हैं। तो ये एक आसान सी वीडियो है जिसमें मैं आपको लाइव डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाऊंगा। मैं Cisco का पैकेट ट्रेसर यूज़ कर रहा हूँ, इसमें आप कोई भी राउटर ले सकते हैं। अगर आपके पास फिज़िकल राउटर है तो आप उसके ऊपर भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर देखें आपको हर एक पोर्ट का एक राउटर एक MAC Address नज़र आ रहा है। तो गीगाबिट इथरनेट ज़ीरो स्लैश ज़ीरो का यहाँ पर नज़र आ रहा है zero zero D zero dot nine seven nine C D six six D zero one. तो मैं इसका MAC Address चेंज करता हूँ। तो सबसे पहले हम इनेबल मोड में जाएंगे, उसके बाद कॉन्फ़िगरेशन मोड में जाएंगे, कॉम स्पेस टी, उसके बाद इंटरफेस में जाएंगे। मेरे पास गीगाबिट इथरनेट है ज़ीरो स्लैश ज़ीरो स्लैश ज़ीरो। उसके बाद जो है वो मैक की की ही कमांड है। अगर आपको देखना चाहते हैं इसमें कौन कौन से और ऑप्शन है तो मैक स्पेस क्वेश्चन मार्क लिखेंगे तो आपको पैटर्न नज़र आ जाएगा कि आपने तीन चंक्स में डॉट्स के साथ वो आपने MAC Address लिखना है। तो मैं एक मैक अपनी मर्ज़ी से लिख लेता हूँ, कोई भी मैक आप लिख लें जो भी उस वैलिडिटी के अंदर आता है, यानी अपने जो चंक है उसके साइज़ का ध्यान रखना है। उसके बाद जो भी आप मैक चेंज करना चाहें तो वो कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने MAC address gigabit ethernet zero slash zero slash zero का चेंज कर दिया। उसके बाद हम इसको करेंगे एंड, कॉन्फ़िगरेशंस को सेव करेंगे। दोबारा से मैं यहाँ पर इसके ऊपर जाकर देखता हूँ मेरे पास मैक चेंज हुआ है कि नहीं। तो ये देखें मेरे पास गीगाबिट इथरनेट ज़ीरो स्लैश ज़ीरो के अगेंस्ट जो मैक है वो चेंज हो चुका है। पहले वो था zero zero D zero dot nine seven nine C dot six T zero one, अब जो मैक है वो है zero A D C dot zero two A C dot zero E F nine. यानी ये जो मेरी कमांड है ये वर्क करती है और इसकी मदद से आप किसी भी राउटर की किसी भी पोर्ट का MAC Address चेंज कर सकते हैं। तो ये एक आसान सा तरीका था जिसकी मदद से आप काफ़ी कुछ कर सकते हैं। उम्मीद है कि आप लोगों को मेरी आज की ये वीडियो जिसमें मैंने आपको मैक चेंज करना सिखाया है वो पसंद आई होगी। अगर आप इसी तरह की मेरी वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को भी दबा दें ताकि मेरी नई आने वाली सारी वीडियोस सबसे पहले।